ये अपना KFF16 है, ठीक है। रोज़ हम इंग्लिश quant और reasoning क्वेश्चन करते हैं, वो क्वेश्चन जिनसे pre निकालने में हेल्प होती है, बेसिकली speed बढ़ती है, ठीक है। और साथ में ही अपना current affairs भी आ रहा है, जून एक का आ चुका है, जून दो का आ गया है। बीच में दो तीन का मैं बीमार वार हो गया था इसलिए सीरीज़ कंटिन्यू कर पाया था, बट अब वापस कंटिन्यू हो जाएंगे, ठीक है। और चलो करते हैं पहला क्वेश्चन। आज जो अपना स्टार्ट है सेक्शन वो है quant, quant, ठीक है। अब जैसा कि आपको पता ही है, ये जो KFF है दो फॉर्मेट में होता है। फॉर्मेट वन जिसमें हम पहले कर लेते हैं नॉर्मल speed में, ना फटाफट ना भी कर ले फटाफट है, ना फटाफट ना स्लो, नॉर्मल speed में। और फिर जो क्वेश्चन सारे ख़त्म हो जाते हैं उसके बाद जो क्वेश्चन में लगता है और समझाने चाहिए तो उनको आराम आराम से एकदम डिटेल में समझाता हूँ, ठीक है। तो सॉल्व करते हैं। इसकी वैल्यू आ जाएगी x equals to plus three और इसकी आ जाएगी वाई ज़ीरो और सेवन, ठीक है। चलो तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका आंसर आ गया नो रिलेशन, ठीक है, या एक्स इक्वल्स टू वाई, ठीक है। अब देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। ये है फाइव इंटू फोर ट्वेंटी, ठीक है, प्लस है इधर जाके हो जाएगा माइनस, माइनस प्लस माइनस। अब ये ट्वेल्व, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, प्लस है उधर जाके हो जाएगा माइनस, माइनस प्लस माइनस, ठीक है। अब देखो ये क्या है, y is greater than equals to x, ठीक है। चलो अगला question, question number three, seventy two है, ये आ जाएगा सेवन सिक्स फोर्टी टू, ठीक है, प्लस है उधर जाके हो जाएगा माइनस, माइनस माइनस प्लस, ठीक। अब ये सिक्सटी थ्री, नाइन सेवन या सिक्सटी थ्री और नौ सात सोलह ही होते हैं, प्लस है उधर जाके बन जाएगा माइनस माइनस प्लस माइनस, ठीक है। अब देखो माइनस सेवन इसके बराबर है और सिक्स छः सबसे बड़ा है, तो x is greater than equals to y, ठीक है। चलो अब देखते हैं अगला question. X square minus ten x और ट्वेंटी वन है तो सेवन थ्री होता है ट्वेंटी वन, माइनस उधर बन जाएगा प्लस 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 प्लस, ठीक है। अच्छा एक चीज़ और पहले मैं आपको बता दूं कि मैं कर कैसे रहा हूँ। अब ये वाई स्क्वायर है, जैसे y square plus three y minus ten equals to zero, ठीक है। अब इसकी और यहाँ की इसकी हेल्प से हमें ऐसे रूट्स कॉम्बिनेशन बनाने हैं जिससे थ्री आ जाए, तो फाइव इंटू टू आ गया, ठीक है। अब जो पहला हम ऑपरेशन करेंगे ना साइन का, वो बड़े के साथ करेंगे। अब देखो ये प्लस है, राइट हैंड साइड पे लेके जाओगे तो बन जाएगा माइनस, ठीक है। इस माइनस को इस वाले साइन के साथ मल्टीप्लाई करोगे, इस साइन को इस वाले साइन में, तो आ जाएगा प्लस, ठीक है। पहले बड़े नंबर के साथ साइन का ऑपरेशन होगा, फिर उसके बाद छोटे पे। तो इसके रूट्स कितने आ गए, माइनस फाइव और प्लस टू। अब देखो तीन जो इसका छोटा रूट है दोनों से बड़ा है, तो मतलब क्या है, x is greater than y, ठीक। चलो अगला क्वेश्चन। अब आ गए अपना सिंप्लीफिकेशन कह लो या अप्रॉक्सीमेशन कह लो, ठीक है। अब इनको सॉल्व करते हैं। 112 और 118 कितना होता है, 130। 130 अपॉन सिक्स आपको कहोगे कि वन थर्टी ना, टू द टेन और सिक्स, ठीक है। ये कितना आ गया छब्बीस, प्लस ट्वेल्व इंटू वन ट्वेंटी है, आ, तो आ गया one four four zero divided by four, स्टाइलस काम नहीं कर रहा क्या, ठीक है। तो one four four zero upon four, या आप ऐसे कर लो कि फोर इंटू थ्री और थर्टीन इंटू थ्री कितना हो जाएगा, twelve into three three sixty, दोनों तरीके से कर सकते हो, ठीक है, आपकी मर्जी है। यहाँ पे ज़ीरो रह गया क्या, अच्छा सीधे लिखा था, तो कितना आ गया थ्री एट्टी सिक्स, ठीक। चलो अगला क्वेश्चन, ट्वेल्व परसेंट और फिफ्टीन परसेंट, देखो चार जीरो आ जाएंगे तो एक दो तीन, एक जीरो बचा ना, देखो पंद्रह इंटू छः होता है नब्बे, एक जीरो हो गया नौ, नौ इंटू बारह, बारह नम एक सौ आठ इक्वल्स टू एक्स माइनस पच्चीस परसेंट है, तो डबल जीरो से ये हटा दो, कितना आ जाएगा पचास, तो इधर भेज दो तो कितना आ जाएगा one fifty eight equals to x, ठीक है। देखो यही करने की speed है, तभी पेपर निकलेंगे, ठीक है, और आपकी भी speed आ जाएगी। और मैं बोल बोल के कर रहा हूँ, थोड़ी कम भी हो रही है, वरना और तेज़ हो जाएगी, ठीक। और क्वेश्चन अगर आपको कुछ समझ में ना आए तो कमेंट कर देना Telegram पे या हमारे वाई टी चैनल पे इसी के नीचे, मैं उनका पूरा डिटेल सॉल्यूशन दूंगा फिर, ठीक। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, seventy eight plus forty five, ठीक है, तो इसको कर लेते हैं। अब देखो फोर्टी फाइव है तो डबल जीरो आ जाएगा नीचे, एक जीरो ये खत्म, फाइव नाइन ज़ा फाइव टू ज़ा टू एट ज़ा नाइन एट ज़ा कितना होता है सेवेंटी टू, सेवेंटी टू और सेवेंटी एट आपका हो गया एक सौ पचास इक्वल्स टू, इसमें क्वेश्चन मार्क कहाँ है, अच्छा ये है क्वेश्चन, ये क्यूब रूट है, ये स्क्वायर रूट है, ठीक है। ये कितना आ जाएगा x cube plus twenty five, ये कितना आ जाएगा एक सौ पच्चीस इक्वल्स टू एक्स क्यूब, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी पाँच, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, ठीक है, मैं इसको वापस लिख देता हूँ, ये है x cube plus five square, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सौ पच्चीस प्लस पाँच सौ बारह माइनस दो सौ पंद्रह, तो सॉल्व कर लो। देखो ये कितना आएगा, बारह में से पाँच गया सात, दस में से एक गया नौ, चार में से दो गया दो, प्लस वन ट्वेंटी फाइव। अब देखो सात पाँच बारह, नौ तीन बारह, एक बारह, दो एक तीन और एक चार, इक्वल्स डिवाइडेड बाई टू है ना, ये इक्वल्स टू एक्स प्लस एक सौ चौदह आ जाएगा। तो ये कितना आ जाएगा two one one minus one one four, तो देखो चौदह ग्यारह में से चार गया सात, ठीक है, अब दस में से एक गया नौ, तो कितना आ जाएगा वन नाइन्टी सेवन, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन मैं सही कर देता हूँ, वापस सॉल्व करेंगे इसको, ठीक है। ये एक्स, ठीक है, ये क्वेश्चन मार्क है। अब देखो ट्वेल्व स्क्वायर कितना होता है one forty four minus twenty five percent है, मतलब one by four, one by four into thirty आएगा one twenty equals to x percent है, तो डबल जीरो खते हटेगा तो आ जाएगा टू एक्स माइनस एटीन, ठीक है। अब एक बात देखो कि ये फोर्टी फोर है, थर्टीन है, तो कितना आएगा फोर्टीन, वन फोर्टी फोर, अब ये आ जाएगा plus eighteen equals to two x, ठीक है। अब देखो आठ चार बारह, एक दो तीन और एक सौ बत्तीस, इसका आधा कर लो, कितना आएगा आप कहोगे सिक्सटी सिक्स, ठीक है। तो इसका आंसर कितना हो गया सिक्सटी सिक्स।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Twenty two minus seventeen into five, देखो बारह into twelve seven seventeen into five होता है एट्टी फाइव, और two twenty minus eighty five plus x square equals to percentage है तो डबल जीरो हटा दो, तो फाइव सेवन थर्टी फाइव, ठीक है, फाइव फोर ट्वेंटी का ट्वेंटी थ्री ऐसा आ जाएगा। अब देखो इसको इसमें से माइनस कर लो, चाहे दो सौ पैंतीस में से ये माइनस कर लो, आपकी मर्जी है। देखो पैंतीस में से बीस घटाओगे तो आएगा पंद्रह प्लस एट्टी फाइव, तो कितना आ जाएगा सौ, तो सौ का स्क्वायर रूट कितना आएगा दस, ठीक है। और हो सकता है कि ऑप्शन में दो हों, plus ten plus minus ten, तो इसका आंसर यही होगा, ठीक है। But percent of forty percent of two fifty, अब देखो फोर्टी परसेंट कितना होता है टू बाई फाइव, ठीक है, इंटू फिफ्टी फाइव परसेंट है तो चलो इसको पचपन अपॉन सौ लिख लेते हैं, इंटू दो सौ पचास, तो सबको पता है पच्चीस इंटू दस होता है ढाई सौ, और पच्चीस इंटू चार होता है कितना ये, और दो से एट टाइम हो जाएगा, एक बार ये जाएगा, पाँच से पाँच ही गया, तो कितना आंसर बचा पचपन, ठीक है। चलो अगला question, five sixty plus four eighty minus seven forty, ठीक है, तो सॉल्व कर लेते हैं। देखो अस्सी और साठ कितना होता है एक सौ चालीस, कैरी एक, पाँच पाँच दस, माइनस सात सौ चालीस, जीरो से जीरो ऐसे गया, सात दस में सात गया तीन। अब ट्वेंटी फाइव परसेंट है तो इसको लिख सकते हैं हम फोर, फोर इंटू थ्री कितना था ट्वेल्व, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बारह सौ, ठीक है। आसान आसान क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं आरआरबी में, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, इक्कीस अपॉन थर्टी सिक्स, इक्कीस into thirty six upon fourteen. अब देखो सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन थ्री twenty one, two into eighteen कितना होगा, ये होगा अठ, और अठारह इंटू तीन होता है चौवन, fifty four plus one upon four है ना, तो फोर फोर सिक्सटीन, फोर से ट्वेंटी फोर, कितना आ गया सौ ही आ गया ना, तो इसका आंसर कितना है हंड्रेड, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, ये स्क्वायर रूट है, ठीक है। अब देखो वन फोर्टी फोर कितना होता है twelve minus three nine three sixty one होता है नाइनटीन प्लस वन फोर्टी फोर होता है ट्वेल्व, अभी कितना गया माइनस पाँच और प्लस बारह कितना गया सत्रह, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, माइनस पाँच और प्लस बारह सत्रह नहीं जीरो सात होगा, ठीक है। Fifteen percent of eight hundred, percentage से डबल जीरो हटाया, फिफ्टीन इंटू एट होता है वन ट्वेंटी डिवाइडेड बाई ये पंद्रह बारह इंटू पाँच है तो बारह इंटू पाँच है ना, तो बारह से घटा दो कितना आ गया दस इंटू पाँच मतलब पचास plus x square equals to nine nine, ये कितना आया थ्री थ्री नाइन नाइन से ट्वेंटी सेवन, तो एक्स स्क्वायर कितना आएगा। अगर आप ये करने की कोशिश कर रहे हो ना तो आप गलत कर रहे हो, पूछो क्यों, बोर्ड मास में पहले ब्रैकेट सॉल्व होते हैं, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा एक सौ बीस, दोबारा दूसरे पेन से लिख रहा हूँ, एक सौ बीस, ठीक है, डिवाइडेड बाई दोनों ही डिवाइड में आएंगे ये, ठीक है, दोनों ही डिवाइड में, पूछो क्यों, क्योंकि दो ब्रैकेट में है ना, तो फाइव इंटू टेन और फाइव इंटू टू कितना आ गया two, two plus x square equals to twenty seven, तो x square equals to twenty five, x equals to five, ठीक है। ध्यान रखना कि दोनों ही ब्रैकेट में है इसीलिए बाहर रखे हैं, ठीक है। और इसका आंसर क्या हो सकता है प्लस माइनस फाइव, ठीक है। वैसे ही इसका आंसर भी क्या हो सकता था, टेन, प्लस माइनस टेन हो सकता है, पता नहीं हो सकता नहीं होता, आप खुद सोच लो, ठीक है। दोनों को डिफरेंस है तो वो भी मुझे बता देना। चलो अगला क्वेश्चन देखो, ऑप्शन में भले कुछ भी दे दें कि प्लस फाइव और माइनस फाइव दोनों, बट इसका आंसर क्या है ना, एक्स स्क्वायर का ट्वेंटी फाइव। अगर हम इसको अंडर रूट लेंगे तो क्या आएगा, एक्स इक्वल्स टू फाइव, ठीक है। और अगर ऐसे लिखा होता एक्स माइनस फाइव स्क्वायर और x equals to five five square, तो दोनों का आंसर ट्वेंटी फाइव ही है, ठीक है। ठीक, तो एग्जाम में बहुत ही रेयर पॉसिबिलिटी है कि आपको ये दे दें, ठीक है, वरना मैक्सिमम केस में आपको प्लस फाइव ही देंगे, ठीक है। चलो अगला question, how many pairs of digit are there in the number, अपना reasoning स्टार्ट हो गया है। In the number seven eight five three four two one which has as many digit. देखो आसान वाला क्वेश्चन है, क्या है, सात आठ पाँच तीन चार दो आठ एक, ठीक है। अब देखो सात आठ तो एक तो यही हो गया, नौ के है ही नहीं, आठ के आगे नौ भी नहीं है, ठीक है। अब देखो पाँच छः सात पाँच छः सात आठ नौ नहीं है, तीन चार पाँच छः सात दो तीन चार आठ है ही नहीं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नहीं है, आठ नौ तो है ही नहीं, दो तीन चार पाँच तो दो और पाँच हो गया, छः सात दो और सात भी हो गया, ठीक है। अब देखो चार पाँच छः सात आठ तीन चार पाँच छः पाँच छः सात एक ही हो गया, अब तो है नहीं, तो देखो किलो कितने हो गए आपको, गए एक दो तीन चार पाँच छः, तो इसका आंसर कितना हो गया, छः हो गया, ठीक है। तो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Six, few energy is positive, only a few का साइन ये है मेरा, ठीक है। आगे बोलता है एवरी पॉजिटिव इज राइट, सारे के सारे पॉजिटिव क्या है वो राइट हैं, and no positive is negative, कोई भी पॉजिटिव क्या है निगेटिव नहीं है, ठीक। अब कंक्लूजन है पहला, a few negative being energy is a positive is a possibility. कुछ निगेटिव एनर्जी हो सकते हैं क्या, आपका अगर निगेटिव ये है एनर्जी है, अब निगेटिव का पॉजिटिव से तो रिलेशन है, एनर्जी से नहीं है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि इतने सारे निगेटिव एनर्जी जो हैं वो हो सकते हैं, तो इसका मतलब क्या है, पहला है राइट, दूसरा है all right being positive is a possibility. देखो उसने क्या है, उसने कहा कि केवल एनर्जी है जो कुछ पॉजिटिव हो सकते हैं, उल्टा नहीं बोला, इसका मतलब क्या है, दूसरा भी सही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे, only a few glass is full, केवल कुछ ही ग्लास हैं जो फुल हैं, ठीक। Only a few half is glass, केवल कुछ ही हाफ हैं जो ग्लास हैं, and no half is quarter, कोई भी आधा वन फोर्थ नहीं है, ठीक है। No glass being quarter is a possibility, कोई भी ग्लास क्वार्टर नहीं है, ऐसी पॉसिबिलिटी है क्या? अब देखो ये ग्लास है, ये है क्वार्टर, ये है। अब नो ग्लास, पहला वाला कंक्लूजन क्या है, no glass being quarter is a possibility. अब नो को भूल जाओ एक मिनट के लिए, ठीक है। सोचो all glass being quarter is a possibility, आप कहोगे सारे के सारे ग्लास क्वार्टर में जा सकते हैं, आप कहोगे इतने वाले नहीं सक-, जा सकते। अब ये हमने बनाया ऑल का, तो नो क्या है, ऑल का उल्टा, तो इसका मतलब क्या है कि ये सही होगा, ठीक है। अगर ऑल सही है तो नो क्या होगा, वो गलत होगा, ठीक है, दोनों अपोजिट है ना। अगला क्या है, all full being glass is not a possibility, तो नॉट हटा दो एक बार को। देखो all full, full being glass is a possibility, सारे के सारे फुल ग्लास हो सकते हैं क्या? आप कहोगे हो सकते हैं, अगर हो सकते हैं तो नॉट क्या है, नॉट नहीं हो सकता, ठीक है, पॉसिबिलिटी है ना, तो इसका मतलब क्या है, ये गलत है, ठीक है। सारे के सारे ग्लास, आ, फुल ग्लास हो सकते हैं, आप कहोगे हाँ हो सकते हैं, हो सकते हैं तो नॉट का क्या काम है यहाँ पे, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि दूसरा गलत है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्या है, सेवन परसेंट सीक्वेंस है, चलो कर लेते हैं जल्दी से। Seven percent P Q R S T U B are of different heights, R is taller than only one person. देखो सात पर्सन है केवल, एक दो तीन चार पाँच छः सात, आर जो है केवल एक से लंबा है, तो यहाँ आ जाएगा, ठीक है। Q is taller than P, who is immediate taller than R. Q, अब पी जो है वो इमीडिएट टॉलर है आर से, अब क्यू जो है वो पी से टॉलर है, ठीक है। Both B and T are taller than Q, अब बी और टी दोनों क्यू से ज़्यादा लंबे हैं, बी एंड टी, तो इसका मतलब क्या हो गया कि क्यू ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ तक आ सकता है, यहाँ क्यू नहीं आ सकता, यहाँ क्यू नहीं आएगा, यहाँ क्यू आ सकता है, यहाँ क्यू आ सकता है, दो पोजिशंस बची केवल, ठीक है, यहाँ भी नहीं आएगा क्यू। आगे बोलता है U is shorter than S, अब यू जो है वो एस से शॉर्टर है, तो ऐसे लिख लिया। Who is not taller than Q, अब एस जो है वो क्यू से टॉलर नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ अगर मैं यहाँ क्यू बैठाता हूँ तो यहाँ आएगा एस, यहाँ आ जाएगा यू, ठीक है। और अगर मैं यहाँ क्यू बैठाता हूँ तो यहाँ आएगा एस, तो यू कहाँ गया, तो इसका मतलब क्या है क्यू एस और यू, ठीक है। अब हमें वी और टी का हमको नहीं पता, ठीक है। बोलता है height of B is 188 centimetre and difference between the height of B and T is 3 centimetre. B और टी की हाइट क्या है, तीन, आ, तीन सेंटीमीटर डिफरेंस है। And the height of no other person is between B and T, तो बिल्कुल सही बात है। Who among the following is fourth shortest person, तो फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, यहाँ क्या बैठा था अपना एस बैठा था, तो इसका आंसर क्या है एस, ठीक है। अब देखो आपने अगर ये डायग्राम बना लिया तो इसके हिसाब कितने क्वेश्चन कर सकते हो, ठीक है। तो अब उनको सॉल्व करना तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। अगर वी और टी की बात करें तो हमको नहीं पता कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। अगर वी की हाइट इन्होंने 188 दी है तो टी की जो पॉसिबल हाइट है ना वो या तो 191 हो सकती है या टी की पॉसिबल हाइट हो सकती है 185, ठीक है। दोनों ही केस वैलिड है यहाँ पे। चलो अगला क्वेश्चन, अब ब्लड रिलेशन क्वेश्चन है। In a family there seven member, देखो सात मेंबर हैं, ठीक है। तो नाम दे रखे हैं, W is the daughter in law of U. अब यू ये है तो डॉटर इन लॉ मतलब बेटे की बहू, तो ये कौन है, डब्ल्यू, ठीक है। And Y is the father of only W and Z. अब वाई जो है वो केवल डब्ल्यू और जेड का पापा है, तो डब्ल्यू और जेड को वाई यहाँ बना दो, ठीक है। X is the son of T, अब हमें तो नहीं पता एक्स कहाँ है और टी कहाँ है। Who is the brother in law of Z. अब देखो टी जेड यहाँ भी आ सकता है, टी देखो सात ही मेंबर है ना, तो एक दो तीन चार पाँच तो ऑलरेडी हो चुके हैं, तो मैं इसलिए एक पॉसिबिलिटी यहाँ ला के चल रहा हूँ। वैसे तो बहुत पॉसिबिलिटीज़ हैं बट मैं मान के चल रहा हूँ कि यहाँ होगा टी, ठीक है। एक्स और X is the son of T, तो एक्स यहाँ जाएगा। And who is the brother in law, Z is unmarried uncle of X. अब जेड अनमैरिड है, अंकल भी हो गया एक्स का, देखो एक दो तीन चार पाँच छः, बस एक ही कमी है। But he has not a son, but he is not a son of V and V is the grandfather of X. अब यहाँ वी जो है ना वो ग्रैंड फादर है एक्स का, तो यहाँ जाएगा, तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो एक और बचा वो शायद यहाँ जाएगा, ठीक है, क्योंकि मेंबर होंगे ना, तो अब जो भी हमसे पूछेगा इसके बेसिस पे हम बता पाएंगे। तो उसने फ़िलहाल हमसे एक ही क्वेश्चन पूछा है, और वो क्वेश्चन क्या है कि how is T related to Y. तो बताओ टी कहाँ है, टी है ये मेल, वाई कहाँ है, वाई ये है, तो टी कौन हो गया, ब्रदर, वो सन इन लॉ हो गया, ठीक है, सन इन लॉ। तो मेंबर एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो मतलब ये सात मेंबर हैं, यहाँ पे कोई नहीं है, ठीक है। चलो, और वैसे उसने बोला भी नहीं ना क्वेश्चन में कि आ, हर पेरेंट के पास बच्चा है और दोनों पेरेंट्स जिंदा हैं, ठीक है। फिर से आ गए हैं स्लॉक्स, ठीक है। अब देखते हैं स्लॉक्स क्या बोलते हैं। ओनली ट्री इज टॉल, केवल ट्री ही है जो है टॉल, ठीक है, ओनली वाला केस है। And no tree is long, कोई भी ट्री लॉन्ग नहीं है। Only few long is large, ये क्या है, लॉन्ग है, ये क्या है, लार्ज, ठीक है। फ्यू लीफ इज ट्री, कुछ लीफ है जो है ट्री, ठीक। कंक्लूजन बन क्या है, few tall being large is a possibility, कुछ टॉल, ये टॉल है, देखो टॉल और ट्री के अलावा कुछ हो नहीं सकता, तो ये तो गलत ही है, ठीक है। Few leaf being tall is a possibility, कुछ लीफ टॉल हो सकती हैं, फिर इसे टॉल के साथ क्यों आ रहे हैं, इनको क्या मतलब है टॉल से, दोनों गलत हैं, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, नाइदर नॉर है, आइदर और मत समझ लेना।
अगला क्वेश्चन है, फिर से स्लॉक्स आ गया, only a few score is good, केवल कुछ ही स्कोर हैं जो गुड हैं, ठीक, and no good is high highest, ठीक, and few highest is extra. चलो, a few extra is not good, देखो कुछ एक्स्ट्रा हैं जो गुड नहीं है। अब देखो इतने जो एक्स्ट्रा है ना वो गुड नहीं होंगे क्योंकि इतने एक्स्ट्रा हाई हैं और हाई जो है गुड नहीं होंगे, तो पहला है सही। दूसरा है all score being good is a possibility, सारे के सारे स्कोर गुड हो सकते हैं, आप कहोगे बिल्कुल नहीं, क्योंकि उसने क्वेश्चन में बोल रखा है कि केवल कुछ ही हैं जो हो सकते हैं, ठीक है। चलो स्लॉक्स का अगला क्वेश्चन है, दो पहले थे, तीन अब हो गए, पाँच हो गए। Only a few diary is book, केवल कुछ डायरी हैं जो बुक हैं, and no diary is journal, कोई भी डायरी जर्नल नहीं है। फ्यू जर्नल इज स्टोरी, कुछ जर्नल हैं जो स्टोरी हैं। एवरी स्टोरी इज रियल, सारी की सारी स्टोरी जो है वो रियल है। तो क्या कह रहा है, few journal being real is a possibility, possibility नहीं है, डेफिनेट है। ये इतने सारे जो रियल हैं ये है ना इसके अंदर, तो ये है गलत, ठीक है, पॉसिबिलिटी नहीं है, डेफिनेट है। चलो, few dairy diary is not book, अब देखो उसने बोला है कि केवल only few diary is book, मतलब केवल इतने ही डायरी हैं जो बुक होगा, इसके अलावा ये सारे नहीं होंगे, तो इसका मतलब क्या है, ये सही है, ओनली टू इज़ करेक्ट। तो अब आगे है अपना इंग्लिश, और इंग्लिश में ये सारे क्वेश्चन ग्रामर्स वाले हैं, तो आपको ढूंढना है कौन सा गलत है कौन सा सही है। देखो इसमें पांच सेंटेंस है हर क्वेश्चन में, और आपको बताना है कि कौन सा गलत है, बट हम तो सभी चेक करेंगे, ठीक है, कौन सा सही है बताना एक्चुअली। क्या बोला है, the over emphasis of the public discussion on vaccine hesitancy makes barrier, ठीक है, क्या बैरियर बना रहा है, ओवर एम्फेसिस, ठीक है, तो ये तो सही है। Barriers to getting vaccinated, invisibility to the public, vax ये क्या है, इनविजिबिलिटी, यहाँ क्या आना चाहिए था, ये किसको क्वालिफाई करा, किसको क्वालिफाई कर रहा है, पब्लिक को, और पब्लिक क्या है, नाउन है, तो ये क्या आना चाहिए था, एडजेक्टिव आना चाहिए था, तो ये क्या आना चाहिए था, इनविजिबल, ठीक है। चलो अगला क्या है, instead individuals are blaming for not getting vaccinated, vaccinated मतलब पास्ट में, तो ब्लेमिंग या आर ब्लेम्ड, ब्लेम्ड, ठीक है, इसमें ब्लेम्ड आना चाहिए था ब्लेमिंग की जगह। चलो, without resolving barriers to the vaccine access and acceptability, efforts focused on reducing vaccine hesitancy will not optimize vaccine update, uptake, तो ये तो सही लग रहा है। अगला देखते हैं, vaccine programs must be intentional design, intentional design की इंटेंशनली डिजाइंड। अब बताओ यहाँ पे एग्जैक्ट डिजाइंड क्या है, वर्ब है, वर्ब को कौन क्वालिफाई करता है, आपका एडवर्ब, ठीक है। अब इंटेंशनल क्या है, एडजेक्टिव है, तो इंटेंशनली नहीं आना चाहिए था, इंटेंशनली डिजाइंड, ठीक है, तो ये तो है ही नहीं, तो इसका आंसर क्या है, सी। तो इसका आंसर है सी, सी इज करेक्ट, ठीक है। चलो अगला question, in the US only 1 in 5 children who need mental health services receives them, receives them या रिसीव देम, जल्दी हो जाओ, ठीक है, रिसीव आएगा, क्यों, क्योंकि ये कौन रिसीव करते हैं, आपका कोई चिल्ड्रन, ठीक है, तो चिल्ड्रन क्या प्लूरल है सिंगुलर है, आपका क्या प्लूरल है, तो इसलिए सिंगुलर, सिंगुलर नहीं आएगा प्लूरल आएगा, ठीक है। In 2018 report found that in San Francisco there was on average only 1 in school guidance counsellor for every 396 students, ठीक है। तो अब इसमें बताओ दियर आएगा कि देयर आएगा, वो प्लेस को बता रहा है कि उस पर्सन को बता रहा है, सैन फ्रांसिस्को की बात कर रहा है तो देयर नहीं आना चाहिए, ठीक है। चलो अगला question, trauma and lack of attentive to it also leads to intergenerational impacts. Lack of attentive आता है कि लैक ऑफ अटेंशन आता है, मेरे ख्याल से सबको पता होगा लैक ऑफ अटेंशन आता है, तो इसका आंसर क्या है, अटेंशन आना चाहिए था, ठीक है। If we do not improve standards of living the cycle of poverty violence and the crime will continue, बिल्कुल सही है, नो एरर। तो इसका आंसर क्या है, डी, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखो, अगर आपको समझ में नहीं आना क्या गलत है क्या सही है, तो सबसे पहले देखो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, ठीक है, फिर उसके बाद देयर, दियर, ठीक है, और एट मतलब प्रीपोजिशन, ऐसे वर्ड्स को ढूंढना शुरू कर दो तो आपको सही खुद ही मिल जाएगा। या लेफ्ट या सारे शब्दों को पकड़ के चलते जाओ कि कौन सा कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है, किसको क्वालिफाई करता है, ठीक है। अब देखो जैसे इसमें बोल रहा है ये अगले क्वेश्चन में, left almost unmentioned in left almost unmentioned in the new strategy are human rights, which has played a key role in Canada Asia relationship for several decades now, ठीक है। अब आ, इसमें ए में बताओ क्या गलती है, समझ में नहीं आया तो ऐसे देखो, left almost unmentioned in the new strategy are, ये आर किसके लिए हुआ है, न्यू strategy के लिए हुआ होगा, ह्यूमन राइट्स, ठीक है।
Which has played a key role in Canada Asia relationship for the several decades now. अभी बताओ हैज़ किसके लिए आ रहा है, बताओ। ये हैज़ किसने की रोल प्ले करा, ह्यूमन राइट्स ने। तो ह्यूमन राइट्स क्या है, सिंगुलर की प्लूरल, आपको क्या प्लूरल, तो उसमें आना चाहिए हैव, ठीक है। चलो, if ties to democratic regimes in the Indo Pacific region are to mean anything, Canada must look to smaller poorer democracies and not only to the obvious trade partners. तो मुझे तो इसमें कुछ गलत दिखाई नहीं दिया। देखो, if ties to democratic regimes in the Indo Pacific regions are, ये कौन है, रिजाइम्स के लिए, to mean anything Canada must look to, कुछ गलत नहीं है इसमें। अगला देखते हैं, क्या पता गलत हो, पता चल जाएगा। It will needed, it will need आएगा कि इट विल नीड आएगा, बताओ। विल मॉडल है, मॉडल क्या लेता है, बेस फॉर्म, तो आएगा नीड, ठीक है। चलो, it will also need a sustained policy not a new strategy every little year. Little आएगा कि फ्यू आएगा, बताओ, ठीक है। लिटिल किसके लिए आता है, चीज़ों के लिए आता है। अभी साल चीज़ होती है क्या, नहीं ना, तो इसका आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर आ, बी, आंसर है बी, ठीक है। अगला question, the strategy speaks of closer ties to Asia democracy such as Japan and South Korea, ठीक है। तो इसमें तो कुछ गलत नहीं लग रहा। अब देखो स्पीक्स है सिंगुलर, तो strategy तो सिंगुलर ही है। Of closer ties to Asia and democracy कुछ गलत नहीं है। इट ऑल्सो, अब ये जरूरी नहीं है कि ए मार्क करके बढ़ जाओ, इसमें ऑल आर करेक्ट का ऑप्शन भी है। It also speaks of stepping up ties in the South Asia. Speaks किसके लिए यूज हुआ है, इट के लिए। ऑफ स्टेपिंग अप टाइज, ठीक है, ये भी सही है। तो मतलब क्या है, आगे नहीं बढ़ना हमें, all are correct, all are correct, ठीक है। चलो अगला question, some immigrants struggles to get, अब स्ट्रगल्स आना चाहिए कि स्ट्रगल आना चाहिए, जल्दी बताओ। सम लिखा है तो कुछ है, कुछ है मतलब प्लूरल है, तो स्ट्रगल्स क्यों आएगा, स्ट्रगल आएगा, ठीक है, स्ट्रगल। चलो अगला, personal support workers, nurse aides and orderlies are need, are need या नीडेड, नीडेड, ठीक है। ये पैसिव वॉइस कंस्ट्रक्शन है, इसीलिए पास्ट पार्टिसिपेट आएगा, ठीक है। चलो, many, but many are facing barriers to obtaining quality occupations in the care industry. अब बताओ ऑब्टेनिंग आएगा कि ऑब्टेन आएगा, जल्दी बताओ। अब हमेशा टू देख के प्लस बी वन मार्क मत करना, इसलिए एरर भी देते हैं, ठीक है। अभी टू तो आ गया, बट ये कौन किस नाम को क्वालिफाई कर रहा है, इसी को कर रहा है, इसका मतलब क्या है, ये सही है, ठीक है। ये यहाँ पे जेड का काम कर रहा है। चलो अगला question, Immigrant workers are overwhelming under representative in the health care system. अब बताओ अंडर रिप्रेजेंटेड क्या है और ये क्या है? ये क्या है? रिप्रेजेंट करना क्या होता है? वर्ब होता है। तो इसके पहले क्या चाहिए हमको? एडवर्ब। तो ओवरवेलमिंगली आना चाहिए ना। मेरे ख्याल से ख़त्म हो गया क्वेश्चन। तो देखो this was all for today. और वीडियो अगर सही लग रही हो, कंटेंट सही लग रहा हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलो। और आज हमारे सौ सब्सक्राइबर हो गए हैं आपकी हेल्प से, सौ हो चुके हैं। अब जल्दी ये हज़ार भी हो जाएंगे, फिर जल्दी ये जीरो जीरो बढ़ते चले जाएंगे, ठीक है। तो नाउ सी यू. और पीडीएफ हमारी मिलेगी Telegram चैनल पर, जिसका नाम है conceptvardhanam, वही जो यूट्यूब का नाम है V A R D H A N A M, ठीक है। और इसी का डिस्कशन ग्रुप है हैब टू क्रैक, बिना स्पेस का ढूंढ लेना, कुछ भी सब मिल जाएगा, ठीक है। सारी वीडियो वहाँ मिलती हैं। चलो now see you and good night.